चलो बच्चों, तो आज हम लोग MATHS में चैप्टर नंबर 8 कंटिन्यू करते हैं, जिसका नाम है TRIGONOMETRY। देखो इस चैप्टर में हम लोग एक्सरसाइज 8.1 वो देख रहे थे ना, कि जिनमें सबसे पहले हमने TRIGONOMETRY के 6 रेशियोज समझे थे, समझे थे ना, 6 ratios, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट, ये 6 रेशियो हमने समझे थे, उसकी फार्मूलाज भी समझी थी और उसके रिलेटेड कुछ सम्स भी हम लोग देख रहे थे। यही देख रहे थे ना हम लोग कि जिसमें एक्सरसाइज 8.1 में 5 तक के क्वेश्चंस देखे थे। अब आज उससे आगे कंटिन्यू करें तो आपके TEXTBOOK साथ में रखो, वो जो 6 रेशियोज हमने बताए थे वो रेशियोज भी साथ में रखो। तो अब उसके बाद आगे का सम कंटिन्यू करें, क्वेश्चन नंबर 6, बराबर। तो देखो कि आपके एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 6 में जो दिया हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि if angle A and angle B are acute angles such that cos A equal to cos B, then show that angle A equal to angle B, बराबर। शो that, यहाँ पर जो है वो कुछ शो करना है, कुछ प्रूव करना है। ऐसे दिया हुआ है कि कोई ट्राइंगल एबीसी में A and B are acute angle, A और बी एक्यूट एंगल है। एक्यूट एंगल मतलब क्या कि जो 90 डिग्री से छोटा हो वो, बराबर ना। मतलब ए और बी वो राइट एंगल नहीं है, 90 डिग्री नहीं है, जो 90 डिग्री से छोटे हैं ऐसे एंगल दिया हुआ है। मतलब देखो कि इन क्वेश्चंस में हम लोग कल तक जितने भी क्वेश्चंस हमने किए सब में हम लोग राइट एंगल ही बना रहे थे ना, बरोबर ना। क्या तैयार कर रहे थे, राइट एंगल। मतलब कि यहाँ पर इस सम में भी अगर हम लोग एक राइट एंगल सपोज करें ना ट्राइंगल एबीसी, तो उसमें यहाँ 90 डिग्री का जो एंगल आएगा वो एंगल सी आएगा, ए और बी नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में पहले ही मेंशन किया हुआ है कि A and B are acute angles, बरोबर। ए बी एक्यूट एंगल है, 90 से छोटे हैं, तो 90 से छोटे एंगल हैं, मतलब यहाँ 90 डिग्री पे तो ए बी नहीं आएगा ना, बरोबर। यहाँ एंगल सी आएगा और ए बी, तो ए बी यहाँ पे लिख सकते हो, कहीं पे भी लिख सकते हो ए और बी। तो हमें प्रूव ये करना है कि ए और बी वो दोनों एंगल इक्वल है या नहीं है, बरोबर। वो दोनों इक्वल है या नहीं वो प्रूव करना है। तो चलो वो प्रूव करके लिखे ना कि उसके लिए एक कंडीशन यहाँ पर दी गई है कि cos A equal to cos B, ये कंडीशन दी गई है cos A equal to cos B, तो उसके ऊपर से प्रूव करना है। तो देखो सबसे पहले तो यही लिखेंगे कि हमने जो ट्राइंगल सपोज किया वो यहाँ पे लिखें कि let In triangle, in triangle ABC angle C equal to 90, angle C 90 लिखें, and angle A and angle B are acute angles. कि ए और बी वो दोनों कैसे एंगल्स हैं, एक्यूट एंगल्स हैं, कि ये सी 90 डिग्री का एंगल है, बरोबर। तो अब उसके आगे हम लोग ऐसे लिखें कि यहाँ पे जो दिया हुआ है, here it is, here it is given that, यहाँ पर ऐसा दिया हुआ है कि cos A equal to cos B, ये कंडीशन दी गई है ना, बरोबर ना, क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है कि cos A equal to cos B है, तो हमें उसके ऊपर से प्रूव करना है। तो देखो यहाँ पर cos A है, तो cos A की फार्मूला हम लोग क्या लिखते हैं, कल वो 6 फार्मूलाज नहीं लिखवाई थी, तो जिसमें cos की फार्मूला क्या आती है, cos की फार्मूला आती है adjacent side upon hypotenuse. Cos की फार्मूला क्या होगी, एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, बरोबर। तो उसके हिसाब से यहाँ पे जो cos A दिया हुआ है, तो cos A, A angle के हिसाब से अगर एडजेसेंट ढूंढें तो उसका एडजेसेंट कौन सा हुआ, ये cos A है तो अकॉर्डिंग टू A ढूंढेंगे ना। अकॉर्डिंग टू A अगर हम लोग उसकी एडजेसेंट साइड फाइंड करें तो A की एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, उसके पास में कौन सी हुई, तो एडजेसेंट साइड हुई ये AC, ये हुआ ना AC। और हाइपोटेनियस कौन सा, तो हाइपोटेनियस हुआ ये AB, hypotenuse तो वही होगा ना, बराबर। तो cos A के हिसाब से जो उसकी फार्मूला आती है एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो A की एडजेसेंट साइड हो गई AC upon hypotenuse AB, AC upon AB, ऐसे हुआ ना। इक्वल टू cos B की अगर बात करें, cos B मतलब अब अकॉर्डिंग टू B ढूंढो, अकॉर्डिंग टू B formula तो वही रहेगी एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो यहाँ B के एडजेसेंट कौन सा आएगा, B के एडजेसेंट होगा ये BC और हाइपोटेनियस वही AB, बराबर। तो cos B की फार्मूला बन जाएगी BC upon AB, ऐसे बनेगी ना, बराबर ना, ये वैल्यू बनी ना। अब इसे अगर आगे कंटिन्यू करें तो देखो दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है, ए बी ए बी दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है, बीच में इक्वल टू है, तो दोनों के डिनोमिनेटर कट हो सकता है ना, कट हो सकता है ना, जैसे एलसीएम में नहीं करते, बराबर, एलसीएम में करते हैं वैसे कि ये दोनों कट हो जाएँगे, बचेगा सिर्फ क्या, A C equal to B C.
अगर कैसे कट होंगे, एक स्टेप अगर बढ़ाना हो तो आप बढ़ा सकते हो कि देखो ये ए बी यहाँ क्रॉस में जाएगा, सपोज ये ए बी को यहाँ क्रॉस में लेके जाएं तो क्रॉस में लेके जाएं तो B C multiply A B हो जाएगा और A B A B cut, बरोबर। या तो डायरेक्ट भी कर ही सकते हो ना आप कि दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है, तो जैसे एलसीएम हम लोग करते हैं तो एलसीएम ये इक्वल हुआ तो वो दोनों कट हो जाएंगे, बचेगा सिर्फ ये A C equal to B C. मतलब यहाँ पर ये ए सी और ये बी सी ये दोनों साइड इक्वल हो गई। अब हमारे ट्राइंगल का ये रूल आता है जो हम लोग हर स्टैंडर्ड में सीखते हैं कि ट्राइंगल का रूल ऐसा है कि अगर कोई ट्राइंगल में दो साइड इक्वल है तो उसके अपोजिट दो एंगल भी इक्वल होंगे। ये है ना रूल ट्राइंगल का कि अगर दो साइड इक्वल तो उसके अपोजिट दो एंगल भी इक्वल। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये दोनों साइड इक्वल है तो उसके अपोजिट, उसके अपोजिट ये दोनों एंगल ए और बी वो दोनों भी इक्वल हुए ना, बरोबर ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि angles opposite to, opposite to equal side, equal sides are also equal. ये लिख सकते हैं ना हम लोग कि angles opposite to equal sides are also equal, कि मतलब अगर कोई दो साइड से इक्वल है तो उसके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होंगे। तो यहाँ पे ए सी और बी सी, तो देखो ए सी का अपोजिट ये बी और बी सी का अपोजिट ए, मतलब ए और बी वो दोनों भी इक्वल हो गए ना, जो हमें प्रूव करना था। तो उसके लिए लास्ट में लिख सकते हैं ना कि so angle A equal to angle B, कि ये हमें प्रूव करना था, बरोबर हो गया ना। तो सिंपल सी ये बात है कि देखो अगर कोई दो रेशियो इक्वल है ना तो हाँ उसके दो एंगल भी इक्वल होंगे ही होंगे, बराबर। कि यहाँ कॉस ए और कॉस बी ये दोनों इक्वल हैं तो इसका मतलब ए और बी वो इक्वल हुआ ही, जो हमने प्रूव करके बताया। समझ आई बात? तो इसे भी अच्छी तरह से लिखो। तो फिर उसके बाद सेवन्थ वाला क्वेश्चन देखें हम लोग, बराबर। देखो कि अब, अब क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दिया हुआ है, मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख ही दिया कि यहाँ पे दिया हुआ है कि if cot theta equal to seven upon eight, cot की वैल्यू दी गई है सेवन अपॉन एट, तो उसके ऊपर से, उसके ऊपर से हमें ये दो वैल्यू इवेल्युएट करनी है, ये दो चीज़ें ढूंढनी है। पहला क्या ढूंढना है, one plus sine theta one minus sine theta upon one plus cos theta one minus cos theta, इसकी वैल्यू ढूंढनी है। और दूसरा कॉट स्क्वायर की वैल्यू ढूंढनी है, बराबर। तो देखो इन दोनों को इवेल्युएट करना है, तो इसकी वैल्यू कैसे मिलेगी पता है कि यहाँ पर ये साइन और कॉस की वैल्यू रखेंगे तब साइन की वैल्यू जो होगी वो रखो, कॉस की वैल्यू जो होगी वो रखो, तो वैल्यू मिल जाएगी ना उसकी, फिर इवेल्युएट करेंगे ना। मतलब सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि यहाँ जो ये कॉट थीटा दिया हुआ है ना, इस कॉट पर से, कॉट पर से पहले ये साइन कॉस इसकी वैल्यू ढूंढनी होगी।
बरोबर। कॉट पर से पहले इसकी वैल्यू ढूंढनी होगी तो फिर यहाँ वैल्यू रख पाएंगे ना हम लोग, है कि नहीं। और यहाँ पे सेकंड में रखना है कॉट स्क्वायर, तो इसमें तो कॉट स्क्वायर ही रखना है, वो कॉट की वैल्यू दी गई है। मतलब पहले इसके लिए वैल्यू ढूंढनी होगी साइन और कॉस के लिए, और वो वैल्यू कैसे ढूंढते हैं, तो उसके लिए कल हमने फार्मूलाज बताई थी, मेथड बताई थी, है कि नहीं। वो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रीज रेशियोज भी कल फाइंड किए थे ना कल के सम्स में, कि यहाँ कॉट थीटा दिया हुआ है तो एक ट्राइंगल बनाकर, ट्राइंगल बनाकर उसमें से ये साइन और कॉस की वैल्यू ढूंढ सकते हैं ना, है कि नहीं। देखो जैसे कि यहाँ कॉट थीटा दिया हुआ है सेवन अपॉन एट, कि सपोज एक ट्राइंगल बना ले हम लोग, कि एक ट्राइंगल बनाते हैं, नाम दे दें उसे ए बी सी, कि जिसमें ये 90 डिग्री है और यहाँ कॉट थीटा है। थीटा मतलब कि भाई कोई नाम नहीं दिया हुआ है तो हम कोई भी नाम दे सकते हैं ना, 90 डिग्री उसे नहीं दे सकते, बाकी ए या सी कुछ भी लिख सकते हैं इसके ऊपर। कि सपोज इसमें इस ए को ही थीटा माने, इसी को ही मानते हैं थीटा, बरोबर। ए के अकॉर्डिंग सम करते हैं हम लोग, समझ आया ना, कल भी ऐसे ही सम कर रहे थे ना। तो देखो यहाँ पर ये कॉट थीटा दिया हुआ है सेवन अपॉन एट, तो कॉट की फार्मूला क्या आती है, जो हमने फार्मूलाज लिखवाई थी सब, तो उसमें कॉट की फार्मूला क्या, कॉट की फार्मूला आती है adjacent side upon opposite side, बरोबर। कॉट की ये फार्मूला आती है ना, फार्मूला याद ना हो तो पहले फार्मूलाज याद कर लेना, इसके लिए मैं पहले ही बोल रहा हूँ फार्मूला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर फार्मूलाज याद नहीं होगी तो समझो आगे कुछ भी नहीं होगा, ये चीज़ ध्यान रखना। कल जो पहले बेसिक सिक्स फार्मूलाज बताई थी वो तो अच्छी तरह से माइंड में होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जैसे कॉट है तो कॉट की फार्मूला हम लोग रखते हैं adjacent side upon opposite side, तो कॉट की फार्मूला हम लोग रखें ना यहाँ पर कि cot theta equal to adjacent side, तो यहाँ हमने थीटा समझा ए को, तो ए की एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, एडजेसेंट साइड हो गई A B, adjacent side A B upon opposite side, तो ये थीटा की अपोजिट साइड कौन सी हुई, opposite side B C, A B upon B C, ऐसा हुआ ना। इसकी फार्मूला में हाइपोटेनियस नहीं आता है, कॉट की फार्मूला में लिखते हैं adjacent side upon opposite side, मतलब A B upon B C, और जिसकी वैल्यू दी गई है seven upon eight, seven upon eight value दी गई है, मतलब ये हुआ कि A B equal to seven centimetre हो गया और B C equal to eight centimetre हो गया, बराबर ना। A B equal to seven centimetre और B C equal to eight centimetre हो गया, ऐसे बनाना ये। तो अब इनके बेस पर ये दो साइड हो गई, तो पहले तीसरी साइड ढूंढ सकते हैं ना, तो उसके ऊपर से फिर साइन और कॉस की वैल्यू मिलेगी।
बराबर। और ये तीसरी साइड कैसे ढूंढेंगे, तो वो ढूंढेंगे वही पाइथागोरस की फार्मूला से जो सब में ढूंढ रहे थे। तो इसमें भी पाइथागोरस की फार्मूला यूज करें तो पाइथागोरस की फार्मूला यहाँ पे कैसे यूज होगी, 90 डिग्री के सामने ये हाइपोटेनियस AC से शुरू होगा कि AC square equal to A B square plus B C square, ऐसा ना, AC square equal to A B square plus B C square means के AC square equal to A B, A B पे लिखा जाएगा 7 का स्क्वायर और बी सी पे लिखा जाएगा 8 का स्क्वायर, बराबर। तो A C square equal to 7 का स्क्वायर 49 प्लस 8 का स्क्वायर 64। तो यहाँ हो जाएगा कि A C square equal to 49 plus 64, 113, 113 और उसका स्क्वायर रूट, ये ए सी स्क्वायर है तो उसका स्क्वायर रूट अगर करें तो 113 का कोई स्क्वायर रूट नहीं निकलता, उसका स्क्वायर रूट नहीं निकलता, तो वो वही लिखेंगे रूट में 113, बराबर। क्या लिखेंगे, रूट में 113, ये ए सी, सही बात है ना। मतलब यहाँ पर ये ए सी की वैल्यू मिल गई रूट 113। अब इसके बेस पर, इसके बेस पर हम लोग ये ढूंढें कि हमें साइन और कॉस की वैल्यू रखनी है ना, तो यहाँ पे साइन और कॉस की वैल्यू पहले ढूंढें कि देखो कि जैसे कि यहाँ पर आप लोग कंटिन्यू लिखना है इसके नीचे कि जैसे कि यहाँ पर साइन ढूंढें, साइन थीटा, तो साइन थीटा की फार्मूला क्या आती है, साइन थीटा की फार्मूला क्या, कल जो फार्मूलाज लिखवाई थी उसमें opposite side upon hypotenuse, sine की फार्मूला आती है अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, मतलब यहाँ पर थीटा ए को गिना ना तो उसकी अपोजिट साइड, अपोजिट साइड कौन सी, बीसी अपॉन हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस कौन सा, AC, BC upon AC. ऐसे हुआ ना कि opposite side upon hypotenuse means BC upon AC. तो जो इनकी वैल्यू लिखे ना कि बीसी की वैल्यू होगी 8 एंड एसी की वैल्यू हो गई रूट 113। ऐसा हुआ ना कि 8 अपॉन 113 रूट में ये साइन की वैल्यू मिल गई, ये वैल्यू यहाँ पे रखेंगे हम लोग, बराबर। और दूसरी वैल्यू ढूंढनी है कॉस की, तो उसके साथ ही कॉस की वैल्यू ढूंढ लें कि कॉस थीटा, तो कॉस की फार्मूला क्या आती है, कॉस की फार्मूला आती है adjacent side upon hypotenuse, adjacent side and hypotenuse, मतलब ये थीटा है उसका एडजेसेंट साइड अगर गिनो तो एडजेसेंट साइड ये ए बी और हाइपोटेनियस ए सी, मतलब उसमें होगा ए बी अपॉन ए सी। तो इसकी वैल्यू ए बी की वैल्यू होगी 7 और ए सी की वैल्यू रूट में 113।
बराबर, ये कॉस थीटा मिलेगा ना हमें, ये मिल गया answer साइन और कॉस का। तो ये जो दोनों answer मिल गए ना, अब इनकी वैल्यू यहाँ रखेंगे। समझ आ रहा है ना स्टेप? पहले हमने क्या किया था कि कॉट की वैल्यू दी गई थी, तो ट्राइंगल बनाकर पहले तीनों साइड ढूंढ ली पाइथागोरस से, फिर उस तीनों साइड पर से साइन और कॉस की वैल्यू ढूंढ ली। अब ये वैल्यू रखेंगे यहाँ पे, इसमें वैल्यू रखेंगे ना तो इसका solution मिलेगा। यही तो मेन करना था हमें। तो अब इनका solution करें ना तो समझना कैसे करेंगे कि यहाँ देखो, एक तो पहला स्टेप हम लोग इस क्वेश्चन में ही थोड़ा क्लियर कर सकते हैं। यहाँ दिया हुआ है one plus sine and one minus sine, तो आपको याद है वो प्लस माइनस वाले फॉर्मूला जो पहले आपको फैक्टराइजेशन की फार्मूला आती थी कि अगर ए प्लस बी और ए माइनस बी दिया हुआ हो तो, बराबर, रफ में कर रहा हूँ कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो उसकी फार्मूला क्या आती है? उसकी फार्मूला आती है A square minus B square, आती है कि नहीं उसकी formula? A square minus B square, दोनों का स्क्वायर। तो यहाँ पर भी तो वैसा ही है, वन प्लस साइन और वन माइनस साइन, एक प्लस में एक माइनस में, तो दोनों का स्क्वायर हो सकता है ना, बरोबर ना। मतलब यहाँ पर हम लोग पहले क्वेश्चन को ही ऐसा लिख सकते हैं कि ये एक प्लस में माइनस में दोनों का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, माइनस बीच में माइनस ही आता है ना इसमें, A square minus B square, तो माइनस ये साइन और साइन वो हो जाएगा sine square, sine square theta, और अपॉन में इसमें भी ऐसा ही वन प्लस कॉस और वन माइनस कॉस दिया हुआ है, तो उसकी फॉर्मूला भी हम लोग लिख सकते हैं कि one plus cos and one minus cos, तो one minus cos square theta, cos and cos, cos square, ऐसे हो जाएगा ना, बराबर। अब इसमें साइन और कॉस की वैल्यू ये लिख सकते हैं, ये साइन की वैल्यू, ये कॉस की वैल्यू। तो यहाँ पे आप जो वैल्यू लिखे ना, तो पहले न्यूमरेटर की बात करें तो वन माइनस, ये वन का तो वन ही रहेगा, माइनस साइन पे क्या लिखना है, साइन पे लिखना है ये एट अपॉन रूट में वन हंड्रेड थर्टीन, ऐसे लिखना है ना। तो यहाँ पर स्क्वायर है, मतलब ऐसे लिखेंगे कि एट अपॉन रूट में वन हंड्रेड थर्टीन का स्क्वायर, ये साइन स्क्वायर है तो साइन की वैल्यू एट अपॉन रूट one hundred thirteen, उसका स्क्वायर होगा ना, बराबर ना, ऐसे होगी ना उसकी वैल्यू। और अपॉन में ये इसकी वैल्यू हो गई न्यूमरेटर की, और फिर डिनोमिनेटर में भी इसकी वैल्यू लिखें कि one minus cos square theta. तो देखो वन माइनस कॉस स्क्वायर, तो कॉस पे कौन सी वैल्यू लिखेंगे, seven upon root one hundred thirteen, तो इसमें भी कॉस स्क्वायर है, मतलब ऐसे लिखें कि सेवन अपॉन रूट में वन हंड्रेड थर्टीन का स्क्वायर, ऐसा होगा, बरोबर। ये वैल्यू लिख दी ना साइन और कॉस की। अब solution करें तो देखो अब solution कैसे होगा, न्यूमरेटर का फिर से अगर solution करें ना तो ऊपर ये 1 का तो 1 ही रहेगा, माइनस इसका स्क्वायर करेंगे, तो अगर इसका स्क्वायर करें तो देखो 8 का स्क्वायर हो जाएगा 64 और अपॉन में 113 का स्क्वायर रूट में है तो रूट 113 का स्क्वायर करो तो रूट कट हो जाएगा, सिर्फ बचेगा 113, बराबर ना, सिर्फ 113 ना, रूट कट हो जाएगा ना, स्क्वायर है तो। अपॉन में भी ऐसा ही कि अपॉन में इसको लिखें तो ये 1 का तो 1 ही रहेगा, माइनस ये 7 का स्क्वायर, तो 7 का स्क्वायर हो जाएगा 49 और अपॉन रूट 113 का स्क्वायर, तो रूट 113 का स्क्वायर सिर्फ 113, रूट निकल जाएगा वो, बरोबर, ऐसे आ गया ना वो, ठीक है। तो देखो ये solution मिल गया। अब नेक्स्ट स्टेप, कि नेक्स्ट स्टेप में क्या, तो नेक्स्ट स्टेप में होगा इनका एलसीएम, यहाँ 1 माइनस सिक्सटी फोर अपॉन 113, तो एलसीएम होगा ना इनका, माइनस डायरेक्ट थोड़ी कर सकते हैं, एलसीएम होगा, मतलब ये 113 यहाँ क्रॉस में, वैसे ही नीचे भी ये एलसीएम होगा, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट solution मैं यहाँ कर रहा हूँ, हाँ? यहाँ पे solution कर रहा हूँ, ध्यान देना कि इनका solution आगे करें तो पहले ऊपर एलसीएम होगा 113 यहाँ क्रॉस में 113 वन जा, मतलब ऐसे होगा कि 113 माइनस सिक्सटी फोर अपॉन 113, ऐसे हुआ ना इनका एलसीएम कि देखो 113 यहाँ क्रॉस में मल्टीप्लाई है तो वो 113 माइनस सिक्सटी फोर वो तो रहेगा ही, और अपॉन पूरा एलसीएम 113, ठीक है। ऐसे ही नीचे भी, नीचे भी 113 ही क्रॉस में जाएगा, 113 माइनस 49, बरोबर। डिनोमिनेटर में भी ऐसा ही करेंगे हम लोग कि 113 माइनस 49 अपॉन 113, ऐसे मिलेगा। ये दोनों का साथ में ही चल रहा है ना वैसे। तो अब इनका माइनस करें तो देखो अब अगर माइनस करें ना तो ऊपर 113 माइनस 64, तो 113 माइनस 64 करो तो वो मिलेगा 49, 49 और अपॉन में तो रहेगा ही 113, बरोबर। ऊपर बचा 49 अपॉन 113, और यहाँ अगर देखो तो 113 माइनस 49, तो 113 में से 49 माइनस करो 64, 64 अपॉन 113, ऐसा आया ना। और जिसमें देखो अब दोनों के डिनोमिनेटर इक्वल है ना, 113 दोनों के डिनोमिनेटर इक्वल है तो वो कट हो जाएंगे। दोनों के डिनोमिनेटर अगर कट कर दो 113 तो बचेगा सिर्फ answer 49 अपॉन 64। क्या बचेगी वैल्यू, सिर्फ 49 अपॉन 64। तो ये हमारी वैल्यू मिली ना फाइनल जो हमें ढूंढनी थी, बराबर। जो हमें वैल्यू ढूंढनी थी इसकी 1 प्लस साइन 1 माइनस साइन, तो ये वैल्यू मिल गई हमें।
समझ आई बात? तो देखो ये फर्स्ट वाला और ये दूसरे की वैल्यू ढूंढनी है। सेकंड भी क्वेश्चन है कि कॉट स्क्वायर थीटा उसकी वैल्यू ढूंढो। सिर्फ कॉट स्क्वायर करना है तो कॉट की वैल्यू तो दी गई है, कॉट की वैल्यू कितनी दी गई है सेवन अपॉन एट, तो बस उसका स्क्वायर करना है ना सिर्फ। तो कॉट स्क्वायर थीटा मतलब यहाँ पर अगर कॉट की वैल्यू लिखे ना तो कॉट की वैल्यू सेवन अपॉन एट स्क्वायर, ये कॉट स्क्वायर थीटा उस पूरे की वैल्यू सेवन अपॉन एट है ना, तो उसका स्क्वायर, और उसका अगर स्क्वायर करो तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये हमारा answer, बराबर। तो ये वैल्यू मिल गई ना, सेकंड की भी वही वैल्यू मिली forty nine upon sixty four. समझ आई बात है कैसे करना है, ध्यान आया ना? ये खाली स्पेशल फार्मूला थी, ये सम यहाँ से फिर यहाँ किया हमने, तो ध्यान आया ना। ऐसा कोई भी क्वेश्चन क्यों ना हो कि जैसे कॉट की वैल्यू दी गई है तो कॉट पर से पहले साइन कॉस की वैल्यू ढूंढी और उसके बाद उसमें उसकी वैल्यू रख के सॉल्व किया हमने, ठीक है। अच्छी तरह से समझ के लिखना ये क्वेश्चन। और ऐसा ही सेम इसके बाद एट्थ वाला क्वेश्चन भी देखें इसी मेथड के अकॉर्डिंग, तो इसे अच्छी तरह से लिखो समझो, तो फिर उसके बाद वाला क्वेश्चन देखें, बराबर।
देखो कि अब, अब क्वेश्चन नंबर 8 में कैसे दिया हुआ है वो समझो कि यहाँ पर ऐसे लिखा हुआ है कि if 3 cot A equal to 4, ये क्वेश्चन है, है ना, 7 की तरह ही कि 3 cot A equal to 4, then check whether 1 minus tan square A upon 1 plus tan square A equal to cos square A minus sin square A और नॉट। मतलब कि इसमें आपको ये कॉट की वैल्यू दी गई है 3 cot A equal to 4 ऐसे दिया हुआ है, और उसके ऊपर से हमें प्रूव करना है कि ये इक्वल होंगे या नहीं होंगे। अब प्रूव कैसे करेंगे, इसमें वैल्यू रख के ही ना, कि यहाँ जो कॉट है उस कॉट पर से पहले टेन और कॉस की वैल्यू ढूंढेंगे, टेन कॉस और साइन उनकी वैल्यू ढूंढ लेंगे कॉट पर से, और वो वैल्यू मिल जाए तो वो वैल्यू फिर यहाँ रखेंगे, ये इक्वल टू के इस साइड एक बार लेफ्ट हैंड साइड और इक्वल टू के इस साइड एक बार राइट हैंड साइड, दोनों तरफ वैल्यू रखेंगे और चेक करेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल हुए या नहीं हुए, बरोबर। सिंपल वैसे ही करना है ना कि सबसे पहले यहाँ जो दिया हुआ है कॉट, उस कॉट पर से टेन कॉस साइन ये सब वैल्यू ढूंढें, और कैसे ढूंढते हैं, वैसे ही ढूंढते हैं पाइथागोरस की फार्मूला से, बरोबर। कि देखो 3 cot A equal to 4 है, ये ऐसा दिया हुआ है 3 कॉट ए इक्वल टू 4, तो उस पर से ऐसे लिख सकते हैं ना कि 3 डिवाइड में, 3 डिवाइड में तो ऐसे लिख सकते हैं cot A equal to four upon three, ये हुआ ना cot A equal to four upon three, है कि नहीं। अब यहाँ समझो, हमेशा हर वैल्यू ये साइन कॉस टेन कॉट किसी की भी वैल्यू ढूंढते हैं तो वो सबकी वैल्यू ऐसे अपॉन में ही आती है ना, तो जब ऐसी कंडीशन दी गई हो तो कंफ्यूज नहीं होते। ये 3 कॉट ए तो 3 को डिवाइड में ले जाओ, हुआ तो वही cot A equal to four upon three.
तो अब इसके हिसाब से भी अगर हम लोग एक ट्राइंगल बना लें, यहाँ पर अगर एक ट्राइंगल ये बना दें कि जिसको नाम दे दें ए बी सी, वही ये बी राइट एंगल है कि नहीं। यहाँ पर कॉट ए दिया हुआ है, मतलब ए के अकॉर्डिंग ही गिनना है हमें। तो अकॉर्डिंग टू ए यहाँ पर कॉट ए की फार्मूला क्या आ जाएगी, उसकी फार्मूला कॉट ए की फार्मूला या कॉट की फार्मूला आती है ना, adjacent side upon opposite side, adjacent side and opposite side. तो ये ए, ए की एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, ए बी, और उसकी अपोजिट साइड कौन सी हुई, बी सी, मतलब कॉट ए मिल जाएगा A B upon B C, बराबर ना, A B upon B C. तो जिसमें, जिसमें ए बी, तो ए बी की वैल्यू कितनी होगी, 4, है ना, ये फोर अपॉन थ्री दिया हुआ ही है, तो ए बी की वैल्यू 4 और बी सी की वैल्यू 3, मतलब यहाँ पर लिखा जाएगा A B equal to 4 centimetre समझो मिला और B C equal to 3 centimetre मिल गया। तो अब उसके ऊपर से ये थर्ड साइड पहले ढूंढ सकते हैं ना, फिर ये सब मिलेगा। तो पहले ये थर्ड साइड ढूंढ सकते हैं ए सी, वो किससे, वही पाइथागोरस की फार्मूला से। तो यहाँ पे पाइथागोरस की फार्मूला वही लगेगी, ये 90 डिग्री के सामने ए सी से शुरू होगा कि A C square equal to A B square plus B C square, के A C square equal to A B square plus B C square, means कि यहाँ पर ए सी स्क्वायर वो फाइंड करना है equal to A B square, उस पर लिखेंगे फोर, फोर का square plus B C square, तो बी सी थ्री का स्क्वायर, बराबर। तो यहाँ पर A C square equal to 4 का स्क्वायर 16 प्लस 3 का स्क्वायर 9, ऐसे हुआ। Means A C square equal to 16 plus 9 25, है ना, 16 और 9 25, और 25 का स्क्वायर रूट, तो उसका स्क्वायर रूट हो जाएगा 5। ए सी इक्वल टू कितना मिल जाएगा हमें, फाइव, 5 सेंटीमीटर। ये मिल गई ना ए सी की वैल्यू। अब ये जो वैल्यू मिल गई ना, तो अब इसके बेस पर पहले ये सब वैल्यू ढूंढ लें, कौन-कौन सी वैल्यू हमें रखनी है उसमें। ये हमारा क्वेश्चन है ना कि इस क्वेश्चन में क्या-क्या रखना है, टेन की वैल्यू चाहिए, कॉस की वैल्यू चाहिए, साइन की वैल्यू चाहिए। तो ये तीनों वैल्यू ढूंढेंगे ना, तो सबसे पहले टेन की वैल्यू ढूंढ लें, यहाँ पे फाइंड कर लें अलग से पहले कि देखो यहाँ पर टेन ए उसकी वैल्यू लिखें। आप ध्यान रखना, आप कंटिन्यू करना, मैं ऐसे बॉक्सेस बनाकर कर रहा हूँ। अब ये ढूंढा तो उसके बाद अब ये वैल्यू ढूंढेंगे टेन ए, तो टेन की फार्मूला क्या आती है ए के अकॉर्डिंग, उसकी फार्मूला आती है opposite side and adjacent side, tan की फार्मूला। तो ए के हिसाब से अपोजिट साइड, अपोजिट साइड ये B C upon adjacent side, तो एडजेसेंट साइड ये ए बी, B C upon A B, और B C upon A B की वैल्यू लिखो तो बी सी की वैल्यू 3 और ए बी की वैल्यू 4, 3 अपॉन 4, ये मिल जाएगी ना टेन की वैल्यू। टेन के बाद उसके बाद दूसरी वैल्यू चाहिए हमें कॉस, कॉस की वैल्यू चाहिए, तो कॉस ए ढूंढे। कॉस की फार्मूला क्या, तो कॉस की फार्मूला आती है उसमें adjacent side upon hypotenuse, adjacent side and hypotenuse. तो ये अकॉर्डिंग टू ए देखो तो एडजेसेंट साइड, एडजेसेंट साइड कौन सी हुई ए बी, और हाइपोटेनियस कौन सा हुआ ए सी, मतलब उसमें वैल्यू आ गई ए बी अपॉन ए सी, बराबर ना, ए बी अपॉन ए सी। तो जहाँ ए बी, ए बी की value 4 upon A C, A C की वैल्यू 5, 4 अपॉन 5, ये कॉस की वैल्यू। और तीसरी वैल्यू चाहिए हमें वो है साइन, साइन की वैल्यू साइन ए, कि साइन ए, साइन की वैल्यू अगर ढूंढें तो साइन की फार्मूला आती है opposite side and hypotenuse, sine की फार्मूला मतलब ए के हिसाब से अपोजिट साइड, अपोजिट साइड ये बी सी अपॉन हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस ये ए सी, बी सी अपॉन ए सी, बरोबर। जहां बी सी अपॉन ए सी की वैल्यू हो जाएगी, बी सी की वैल्यू 3 और ए सी की वैल्यू 5, 3 अपॉन 5, ये मिल गई ना तीनों वैल्यू। अब ये तीनों वैल्यू मिल गई तो उसे फिर यहाँ रखेंगे, इनमें रखेंगे अब वैल्यू में। तो देखो यहाँ पर रखें, दो तरह से ढूंढें, पहले यहाँ पर ये लेफ्ट हैंड साइड फिर राइट हैंड साइड, ऐसे करके ढूंढें ना और चेक करें दोनों का answer इक्वल आ रहा है या नहीं। तो पहले एक तरफ पहले लिखें L H S left hand side, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्वेश्चन दिया हुआ है हमारा 1 minus tan square A upon 1 plus tan square A, ऐसे है ना। तो जहां पे इनकी वैल्यू लिखें अगर, तो देखो 1 माइनस टेन स्क्वायर, तो टेन की वैल्यू क्या रखनी है 3 अपॉन 4, मीन्स 3 अपॉन 4 का स्क्वायर, 3 अपॉन 4 उसका स्क्वायर, ऐसे होगा ना टेन स्क्वायर, बराबर। और अपॉन 1 प्लस टेन स्क्वायर, तो यहाँ पे भी वैसे ही होगा, 1 प्लस टेन पे 3 अपॉन 4 का स्क्वायर, बराबर। टेन स्क्वायर है इसलिए दोनों में स्क्वायर लिखा। अब नेक्स्ट solution करें, इनका स्क्वायर करें तो ऐसे हो जाएगा, ये तो वही रहेगा 1 माइनस ये 3 का स्क्वायर 9 अपॉन 4 का स्क्वायर 16, 9 अपॉन 16। और यहाँ पर भी वैसा ही 1 प्लस यहाँ पे 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर 16, ऐसे होगा ना, बरोबर। ये कंडीशन आई। अब क्या करें, तो अब होगा एलसीएम। अब एलसीएम होगा ना, जैसे इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी किया था, ये 16 क्रॉस में, 16 यहाँ जाएगा क्रॉस में, मतलब नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, 16 यहाँ पे, 16 माइनस 9 अपॉन 16, ये क्रॉस में गया, 16 माइनस 9 और अपॉन एलसीएम 16। और डिनोमिनेटर में भी ऐसा ही करेंगे, उसके नीचे भी ऐसा ही करें, 16 यहाँ क्रॉस में, तो ये 16 वन ज़ा 16 प्लस 9 अपॉन 16, ऐसे होगा, बराबर। ये कंडीशन आई, तो अब इसमें क्या करेंगे, तो अब इसमें नेक्स्ट इनका प्लस माइनस करें, तो अब नेक्स्ट मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इनका प्लस माइनस करें ना, तो देखो 16 माइनस 9, तो 16 माइनस 9 कितना होगा, 7 होगा, बराबर। 16 माइनस 9 7, कि 7 अपॉन 16, 7 अपॉन 16। और दूसरा यहाँ पे 16 प्लस 9, तो 16 प्लस 9 कितना होगा, 25, कि 25 अपॉन 16, ऐसा होगा ना, 25 अपॉन 16, जिसमें देखो दोनों में डिनोमिनेटर 16 16 इक्वल है, तो वो दोनों 16 कट हो जाएंगे, 16 16 कट, तो बचेगा answer 7 अपॉन 25। क्या बचा, ऊपर 7 और नीचे 25, 16 16 कट। ये कौन सा मिला हमें, लेफ्ट हैंड साइड का answer, लेफ्ट हैंड साइड का ये answer मिला ना। अब कौन सा ढूंढे, इक्वल टू के इस तरफ राइट हैंड साइड ये ढूंढे। क्या अब राइट हैंड साइड करके लिखें R H S, right hand side में लिखें तो उसमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, उसमें क्वेश्चन दिया हुआ है cos square A minus sine square A, उसमें लिखा हुआ है cos square A minus sine square A, ठीक है। तो जहां पर कॉस स्क्वायर, तो कॉस की वैल्यू लिखेंगे ना यहाँ पर, तो कॉस की वैल्यू कितनी है, four upon five, four upon five का स्क्वायर, बराबर। तो कॉस स्क्वायर उसमें लिखें फोर अपॉन फाइव का स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर, तो साइन में कौन सी वैल्यू रखेंगे, ये थ्री अपॉन फाइव, तो साइन स्क्वायर उसकी जगह पे लिखें थ्री अपॉन फाइव का स्क्वायर, बराबर। ऐसे हुआ ना, cos square minus sine square, उनकी वैल्यू लिखी कॉस और साइन की। तो अब इनका solution करें तो देखो ये 4 का स्क्वायर, तो 4 का स्क्वायर 16 एंड 5 का स्क्वायर 25, माइनस माइनस इस तरफ कि ये 3 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर 9 और 5 का स्क्वायर 25, बराबर। अब दोनों में माइनस है तो माइनस करेंगे, डिनोमिनेटर इक्वल ही है तो एलसीएम करने की जरूरत नहीं है, सीधा माइनस कि 16 माइनस 9 अपॉन 25, दोनों साथ में होंगे ना, तो 16 माइनस 9 कितना, तो 16 माइनस 9 हो जाएगा 7, 7 अपॉन 25।
तो मिला ना वही answer जो लेफ्ट हैंड साइड का answer था seven upon twenty five, right hand side में भी वही मिला। तो लास्ट में लिख सकते हैं ना कि so, so left hand side equal to right hand side, कि left hand side and right hand side दोनों इक्वल हैं, कि ये जो हमने फार्मूला प्रूव करनी थी वो प्रूव हो गई, दोनों क्लियर हैं, बरोबर। समझ आई बात इसमें भी कि भाई कैसे हमने पहले वैल्यू ढूंढी और फिर वैल्यू उसमें रखी। कल जो क्वेश्चन कर रहे थे ना हम लोग, उसमें खाली वैल्यू ढूंढना यहाँ तक का स्टेप किया था। आज ये नया स्टेप भी देखा कि वैल्यू ढूंढ कर फिर वो वैल्यू यहाँ रखनी होती है, ठीक है। तो आज जैसे ये नया स्टेप सीखा ना, अब वैसे ही दूसरी नई मेथड्स, नए टॉपिक्स वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.